बहुत समय हम लोग अपने लैपटॉप को चार्ज पे लगा के यूज करते हैं तो सवाल यह है लैपटॉप को चार्ज पे लगा के यूज करने से क्या पैटरी खराब हो सकता है या नहीं या फिर लैपटॉप को चार्ज पे लगा के ही यूज करना चाहिए और आपके पास लेपटॉप है तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक दिखना हम लोग घर पे या फिर अपने ओफिस पे लेपटॉप को नॉर्मली चार्ज में लगा के यूज करते हैं और इससे आपका जो लेपटॉप है उसकी बैटरी हंडेट प्रिसंट चार्ज होनी की चांसे बहुत ज्यादा होते हैं तो बात यह है कि लेपटॉप में नॉर्मली लिथे माइन बैटरी यूज होता है लिथे माइन बैटरी को फूल चार्ज करने से बैटरी का जो पावर है वो धीरे-दीरे कम होता जाता है यानि कि जितनी बार आप अपने लेपटॉप को फूल चार्ज कर एक ते हो उतनी बार आपका लैप्टों को जो बैट्री गरी का है वह त्व्यहा धोब्न मतलब आपका जो बैट्रीं बैक करन लगता है और एक अगर सब समय लैप्टॉप को चार्ज़ प्यटा की यूजminded करते हो तो आपका जो लैपटॉप आप है वह होता हुगा ऑवरीटिंग के वह जैसे आपका लैपटॉप में बहुत सीरियस प्राप्लम्ह भी हो सकता है नौर्माली थोड़ा-मुरा हीट होने से ओठीक है पर ओवरीटिंग लैपटॉप बैटरी आफि लैपटॉप में भी प्रॉब्लम कर सकता है तो ऐसा क्या किया जाए जिसे बैटरी बैकप कम ना हो तो सबसे पहले लैपटोप की चार्ज को 100% ना होने दे इससे बचने के लिए आपका लैपटोप का जो कंपनी है वह लैपटोप की बैटरी के लिए अलग से बहुत सौफ्ट्वेर बनाती है उस दीजिया आपने सेट किया 80% तक 80% के बाद लैपटोप की चार्ज नहीं होगा मतलब आटोमेटिक रुख जाएगा तो इस सौफ्ट्वेर में आपको 80-90% तक सेट करके रखना होगा आसूस लैपटोप के लिए आसूस बैटरी हेल चार्जिंग सौफ्ट्वेर है वैसे ल कोई सौफ्ट्रे ना हो तो अपने लैपटोप को सिम्पल 80-90% चार्ज करो 100% मत करना और लगबर 30% होने से चार्ज फिर से लगाओ इससे लैपटोप का जो बैटरी लाइफ है और बैटरी बैक अप है वह पहले से और भी स्ट्रॉंग हो जाएगा यानि कि बर जाएगा ल करना आपका लैपटोप ओवर हीट हो सकता है और हां लैपटोप को पूरी रात कभी भी चार्ज पर मत बैठाना वरना बैटरी जो है वह बहुत जल्दी खराब हो जाएगा और हां लाश्ट में छोटा से एक रिक्वेस्ट है वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राब करके वीडियो को लाइक कर लेना क्योंकि मैं जब भी आपके लिए ऐसे वीडियो लिए आपके पास सबसे पहले पहुंचे थैंक्स वार वाचिंग